सब्सक्राइब कीजिए pets plaza चैनल को, उसके साथ बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए लेटेस्ट डॉग वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। जय हिंद फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त आज का होस्ट करण प्रसाद और आप देख रहे हैं आपका favourite YouTube channel Pets Plaza. आज मैं welcome करता हूं एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। आज का वीडियो का टॉपिक है French bulldog price in India 2020। तो आज बात करेंगे French bulldog के बारे में, जो कि बहुत पॉपुलर डॉग ब्रीड हो चुका है फ्रेंड। कुछ समय से, कुछ सालों से इंडिया में स्पेशली, यदि आप यूके की बात की जाए तो यूके में ये बहुत पॉपुलर डॉग ब्रीड है, एक अच्छा रजिस्टर्ड डॉग ब्रीड है। जैसे कि हमारे इंडिया की बात की जा रही है तो वहाँ पर लैब, जर्मन शेफर्ड आपको हर घर में दिखेगा, तो वैसे यूके में आपको French bulldog हर घर में दिखेगा। एक पॉकेट साइज डॉग है जो कोई भी ईज़िली अफोर्ड कर सकता है, कोई भी इसका डाइट का खर्च संभाल सकता है और घर में ये बहुत अच्छे फैमिली डॉग भी रह सकते हैं। तो बात करते हैं French bulldog के ओरिजिन की बात। तो ये इनका जो ओरिजिन है वो फ्रेंच से है, जैसे कि आप इनके नाम पे देख सकते हो French bulldog, तो ये फ्रेंच से बिलोंग करते हैं। इनका ये लाइफ स्पैन की बात की जाए तो लाइफ स्पैन काफ़ी अच्छा है यदि आप इसे अच्छे मेंटेन करके रखो, हेल्दी डाइट दो, हेल्दी एटमॉस्फेयर दोगे, एक्सरसाइज दोगे, तो ये डॉग आपके साथ 10 से 14 साल तक आपके साथ, आपके फैमिली मेम्बर, आपके बच्चों की तरह रह सकता है। उससे भी ज़्यादा ये जी सकता है यदि आप इसे मेंटेन करो, doctor checkup month month doctor checkup करवाओ या सिक्स मंथ पे डॉक्टर चेकअप करवाओ, डाइट दो, सप्लीमेंट दो, तो आपको ये डॉग आपके साथ बहुत समय, बहुत लंबे समय तक आपके साथ रह सकता है। यदि इस डॉग की वेट की बात की जाए तो ये डॉग सात किलो से लेके तेरह किलो के आसपास हो सकता है। जैसे कि सब डॉग में होते हैं, मेल का जो वेट होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है फीमेल के अकॉर्डिंग, तो फीमेल का जो वेट होता है वो थोड़ा कम होता है। इस बीच में ये डॉग रहते हैं। इनकी हाइट की बात की जाए तो ये एक फीट तक रह सकते हैं, एक फीट तक इनका हाइट हो सकता है। और इनकी कलर की बात की जाए तो कलर इसमें बहुत सारे कलर है, बहुत डिफरेंट डिफरेंट कलर आते हैं, बहुत एग्जॉटिक भी बहुत सारे ऐसे डॉग्स हैं जो कि बहुत एग्जॉटिक है। इंडिया में बहुत सारे ऐसे ब्रीडर हैं, बहुत सारे नहीं तो दो तीन ऐसे ब्रीडर हैं जिनके पास एग्जॉटिक French bulldog है जो कि बहुत कॉस्टली सेल करते हैं और बहुत दिखने में बहुत प्यारे लगते हैं। तो वो एंड में आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से ब्रीड और कौन-कौन से कलर में ये पाए जाते हैं इंडिया में या कहीं भी। तो आप जैसे कि इमेज में आप देख सकते हो डिफरेंट डिफरेंट कलर है, क्रीम कलर में है, वाइट कलर में है, फॉन कलर में है, ब्लैक कलर में, ब्रिंडल कलर में, तो काफ़ी काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट कलर में आते हैं। सबका कलर वाइज जैसे कि दूसरे डॉग में होते हैं कलर वाइज प्राइस अलग होता है, तो इनका भी कलर वाइज प्राइस अलग ही है।
और ये एक बहुत अच्छा डॉग ब्रीड है फ्रेंड। यदि आप अपने घर के लिए लोगे तो बहुत अच्छा डॉग ब्रीड हो सकता है। Labrador, golden retriever, German shepherd जैसे अच्छे डॉग हैं घर के लिए, फैमिली के लिए, तो ये बहुत अच्छे डॉग हैं। तो आप जानते हैं कि ये कौन से डॉग ब्रीडर या कौन से डॉग लवर ये अडॉप्ट कर सकते हैं डॉग ब्रीड। जिनके पास ऐसे जो डॉग लवर है, जो डॉग रखना चाहते हैं, उनका बजट कम है या मीडियम बजट में है या बजट कोई इशू नहीं है, तो आप ये डॉग अडॉप्ट कर सकते हैं। उनका घर छोटा है या उनके घर वो बहुत बिज़ी रहते हैं, वो कोई जॉब करते हैं, कहीं आउट ऑफ स्टेशन रहते हैं, बट उनके घर पे एक डॉग चाहिए उनको, उनके घर पे फीमेल्स बहुत ज़्यादा है, जैसे कि मदर है, सिस्टर है, वाइफ है, तो वो इस डॉग को हैंडल कर सकते हैं। यदि आप अपने घर पे ये डॉग लेके आओ, उनके पास यदि चार पांच भी डॉग रहे French bulldog, तो वो ईज़िली हैंडल कर पाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, क्योंकि ये एक छोटा डॉग है, इनका हाइट भी कम होता है, इनका तो छोटे वजह से इनका पावर भी कम है, तो वो कोई भी ईज़िली इनको हैंडल कर सकता है। और इनके जो छोटे साइज़ की वजह से इनको बहुत ज़्यादा रनिंग या वॉकिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे जर्मन शेफर्ड, रॉटवाइलर, उनको मिनिमम थ्री किलोमीटर्स मॉर्निंग में वॉकिंग या रनिंग की ज़रूरत पड़ती है, तो वैसे इस डॉग को नहीं पड़ता है। यदि आप इसे वह पूरे दिन में वन किलोमीटर भी चलाओगे या वॉकिंग करवाओगे या रनिंग करवाओगे तो इनके लिए अच्छा है, बस इनको ओवरवेट नहीं करवाना है। इनकी डाइट की बात की जाए तो इनका डाइट काफ़ी इजी और सिंपल डाइट है। यदि आप इसे डॉग फूड में रखना चाहते हैं तो आप इसे डॉग फूड में ईजिली रख सकते हो, ठीक है। तो स्टार्टिंग में क्या करना पड़ेगा, जब आप पपीज़ लेके आओगे तो उस समय आपको क्या करना है, एक अच्छा प्रोटीन वाला फूड देना है जो कि हाई प्रोटीन हो, हाई कैल्शियम हो, हाई मल्टीविटामिन के साथ आप दे सकते हो। जब वो एडल्ट स्टेज में चला जाए, जैसे कि दो साल तीन साल के बाद चला जाए, तो आप एक ऐसा डॉग फूड ले सकते हो जो कि उनका बॉडी का मेंटेन करके रखे, मतलब वो ना बेसी लूज़ हो जाए, मतलब जैसे कि फैट गेन ना कर ले या फैट कम ना हो जाए। तो इसके वजह से एक खाली मेंटेन डॉग फूड आप दे सकते हो उसको। तो जैसे कि प्योर पेट आता है उस टाइप के डॉग्स फूड आप दे सकते हो। यदि आप खाने, घर के खाने की बात की जाए तो घर के खाने में आप जैसे कि चावल हो और चिकन हो, उसको आप मैश करके या बॉईल करके आप उसको दे सकते हो। उसके साथ आप एग ऐड कर सकते हो, फेस क्रीम ऐड कर सकते हो, तो कुछ वेजिटेबल ऐड कर सकते हो। तो ये खाने में कोई प्रॉब्लम इसको नहीं होता। ऐसा नहीं है कि ये खाने में ये नहीं खाएगा वो नहीं खाएगा। यदि बचपन से आप इस डॉग को आदत दिलाओगे तो ईज़िली एडजस्ट भी कर लेगा, ईज़िली खा भी लेगा, कोई प्रॉब्लम कोई इशू नहीं आने वाली। तो खाने के हवाले से आप एकदम बेफिक्र रहो, खाने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। यदि डॉग की हेल्थ इशू की बात की जाए तो हेल्थ इशू काफ़ी कम आते हैं। कुछ कुछ हेल्थ इशू आता है जो कि मैं इस वीडियो में आपको डिस्कस करने वाला हूँ। जैसे कि आप ईयर की बात कर रहे हो, ईयर इनका स्टैंडिंग है, जैसे कि आप इसका जो फेस है वो पग की तरह है और इनका टेल है वो शॉर्ट होता है, पग की तरह नहीं होता, पग का राउंड टेल होता है जो कि बड़ा में होता है। और इनका जो टेल है वो है छोटा, एकदम शॉर्ट टेल होता है। और इनका जो ईयर होता है वो स्टैंडिंग पोजीशन में होता है, जैसे कि आप देख रहे हो वीडियो में। तो इनका क्या होता है, जितना डस्ट, कोई भी गंदगी, कोई भी कुछ भी बैक्टीरिया होता है तो जल्द से जल्द इनके ईयर में पहुंच जाता है, क्योंकि इनका ईयर जो होता है वो प्रोटेक्टेड नहीं होता है, इनका ईयर स्टैंडिंग पोजीशन में होता है। तो जितना डस्ट होता है, आप रनिंग करवा रहे हो या वॉकिंग करवा रहे हो, धूल मिट्टी इनके कानों में लगता है। यदि आप उसे अच्छे केयर नहीं करोगे, यदि आप उसे नहीं देखोगे तो क्या होगा, वहाँ पर बैक्टीरिया जन्म ले लेगा, बैक्टीरिया फाउंड हो जाएगा, तो वहाँ पर रैशेस हो सकता है या कोई प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसे आपको वीकली दो बार क्लीन कर लो ईयर को, कॉटन के साथ या कोई ड्राई टिश्यू या वेट टिश्यू के साथ आप इसे क्लीन कर सकते हो। इनका जो ईयर आप इनका जो आइज़ आप देख रहे हो, आइज़ थोड़े बड़े हैं, पग की तरह नहीं है बट थोड़े बड़े हैं। उसमें क्या होता है, थोड़े बड़े के वजह से निकले निकले हैं तो उनके वजह से थोड़ा प्रॉब्लम आ सकता है। तो आप एक नॉर्मल आई ड्रॉप ले लोगे, जैसे कि ह्यूमन का आता है आई ड्रॉप, जो कि ईयर आइज़ को क्लीन करके रखे, तो वो आप eye drop in future adult stage में आप दे सकते हो यदि आपको रिक्वायरमेंट हो तो। और इनका जो फेस है वो बहुत रिंकल टाइप के होते हैं, पग की तरह नहीं होते हैं। पग में क्या होता है, बहुत पंच फेस होते हैं, एकदम नोज़ शॉर्ट नोज़ होता है, अंडर नोज़ होता है, तो इनके थोड़े से बाहर होते हैं। बट क्या होता है, जब खाना आप खिला देते हो तो आप अनदेखा कर देते हो, वो खाना उसके फेस में उनके रिंकल पोजीशन में लगा रहता है, तो वो क्या होता है, वहाँ पर बैक्टीरिया हो जाता है, रैशेस हो जाते हैं। उसको आप यदि क्लीन करोगे तो ऐसे यार कोई हेल्थ इशू नहीं आता है। अब आते हैं मेन टॉपिक के ऊपर, जो कि है प्राइस के ऊपर। तो यदि आप एक French bulldog लेना चाहते हो अच्छा एक क्वालिटी में, स्टार्टिंग जो प्राइस आपको मैं बता देता हूँ वो है फिफ्टीन टू एटीन थाउजेंड से एक अच्छा डॉग स्टार्ट हो जाता है। एक अच्छा पपीज़ आप लोगे तो आपको फॉन कलर में या ब्रिंडल विंडल इस, इस टाइप के फॉन कलर या वाइट कलर में आपको एक अच्छा पपी स्टार्ट हो जाएगा। यदि आप के सी आई रजिस्टर लेना चाहते हो तो तीस से पैंतीस हज़ार के में आपको एक अच्छा डॉग मिल जाएगा ईज़िली। आपको कहीं भी इंडिया में कहीं भी आप रहो तो आपको ईज़िली मिल जाएगा। अब अब बात करते हैं एग्जॉटिक के बारे में। जैसे एग्जॉटिक कलर में आते हैं, जैसे कि ब्लू कलर हो गया, ब्रिंडल कलर हो गया, तो इस टाइप के जो डॉग होते हैं वो बहुत एग्जॉटिक होते हैं, बहुत रेयर केस में आपको दिखेंगे, बहुत रेयर केस में होते हैं। तो उस समय आपका जो प्राइस हो जाता है वो बहुत लाखों के ऊपर चला जाता है, डेढ़ लाख दो लाख में आपको प्राइस देना पड़ता है। तो ये बहुत रेयर केस में होते हैं, बहुत रेयर आपको मिलेंगे। तो बहुत कुछ ब्रीडर है, आप यदि नेट में सर्च करोगे फे, फेसबुक में आप सर्च करोगे तो आप देख सकते हो वहाँ पर बहुत सारे ब्रीडर हैं, बहुत सारे ऐसे पर्सन हैं जो कि इस टाइप के कलर यूज़ कलर आपको सेल करते हैं, तो वहाँ से आप ले सकते हो। बट उनका जो प्राइस होता है वो बहुत हाई होता है, नॉर्मल इंसान अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। ब्रीडिंग हवाले से आप लोगे तो आप ले सकते हो। तो ये बहुत अच्छा डॉग ब्रीड है, आप इसे अडॉप्ट करना चाहते हो तो आप इजीली अडॉप्ट कर सकते हो। तो होपफुली फ्रेंड आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना जरूर ज़रूर करें, भूले नहीं फ्रेंड। और यदि आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मेरे पेट्स मेरे pets plaza चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे मुझे फेसबुक पेज में भी लाइक शेयर करें और मेरे इंस्टाग्राम पेज है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिला, वहाँ भी जाकर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं।